हेलो एवरीवन तो आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज हम बात करेंगे हिंदी दिवस के दिन जो रजिस्टर संधारण करना है उसके बारे में और प्रखर राजस्थान कार्यक्रम जो है वो उसी के साथ आयोजित किया जाएगा। तो हिंदी दिवस का जो रजिस्टर संधारण हमें कैसा करना है वो हम देखते हैं। तो सबसे पहले जो है हम ऊपर लिखेंगे हिंदी दिवस। आज दिनांक 14 सितंबर 2024 को स्थानीय विद्यालय में हिंदी दिवस का आयोजन किया गया। वह इसके साथ ही राज्य सरकार के निर्देशानुसार प्रखर राजस्थान कार्यक्रम की गतिविधियों का आयोजन भी किया गया। तो ये हम भूमिका लिखेंगे, उसके पश्चात जो हमने कार्यक्रम करना है उसके बारे में लिखेंगे। सर्वप्रथम मध्याह्न पश्चात सभी विद्यार्थियों को आयोजन स्थल पर एकत्रित किया गया। वह आयोजित होने वाले कार्यक्रमों के बारे में विस्तार से बताया गया। तो यहाँ जो है आप इस तरीके से जो कार्यक्रम हो रहे हैं उनके बारे में डिटेल लिख सकते हैं कि कौन कौन से कार्यक्रम जो है वो निर्देश दिए गए हैं। जैसे कि मुहावरों के बारे में, शब्दावली पे आप गेम खिलवा सकते हैं, कहानी, कविता उनका पाठन करवा सकते हैं, उनकी आप डिटेल यहाँ लिख सकते हैं। इसके पश्चात कक्षा छः से आठ के विद्यार्थियों को हिंदी भाषा पर पोस्टर निर्माण व स्लोगन लिखने के लिए कहा गया। पोस्टर निर्माण के पश्चात सभी विद्यार्थी व अध्यापक आयोजन स्थल पर एकत्रित हुए। प्रधानाध्यापक महोदय द्वारा माँ शारदा के चित्रपट के समक्ष दीप प्रज्वलन कर कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया। मंच संचालन करता अध्यापक श्री, यहाँ पे आपका जो भी एंकर होगा उसका नाम आप लिख सकते हैं, द्वारा हिंदी के महत्व के बारे में बताया गया। इसके पश्चात छात्र छात्राओं द्वारा कविता व कहानी सुनाई गई। व कक्षा एक व दो के विद्यार्थियों द्वारा बाल गीत भी सुनाए गए। इसके पश्चात कक्षा चार व पाँच के विद्यार्थियों के मध्य हिंदी शब्दावली पर प्रतियोगिता करवाई गई। तो इस तरीके से जो जो प्रतियोगिता है आपको उनको लिखते जाना है कि कौन कौन सी प्रतियोगिता जो है वो करवाई जाएगी। इसके पश्चात सभी अध्यापकों ने बारी बारी से हिंदी भाषा के साहित्यकारों के बारे में बताया। तत्पश्चात प्रधानाध्यापक महोदय जी द्वारा हिंदी भाषा को बढ़ावा देने के लिए सभी को प्रेरित किया। वह प्रतियोगिता में विजयी छात्र छात्राओं को इनाम वितरण कर कार्यक्रम का समापन किया गया। इसके बाद आप नीचे जो है, मैंने लिखा नहीं है, लेकिन आप लिख सकते हैं कि कौन से विद्यार्थी को किस प्रतियोगिता में पुरस्कार मिला है, उसकी डिटेल भी आप डाल सकते हैं। तो इस तरीके से आप हिंदी दिवस का रजिस्टर संधारण कर सकते हैं।